हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EducationKey86 और YT Education के इस प्लेटफॉर्म पे। बिहार में सिविल कोर्ट की वैकेंसी निकली है। आप सभी को बता दें कि यहाँ पर क्लर्क की वैकेंसी है, स्टेनोग्राफर की वैकेंसी है, पियून यानी कि जो अर्दली या चपरासी की वैकेंसी है, कोर्ट रीडर की वैकेंसी है। तो जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए आपको बता दें कि इन सभी चारों वैकेंसीज में एक सब्जेक्ट तो कॉमन है, वो है आपका हिंदी। और हिंदी में सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं यह हिंदी व्याकरण से। बाकी हिंदी का जो साहित्य वाला चैप्टर है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि उनमें क्या पूछे जाते हैं आपकी परीक्षाओं में। और सिलेबस जो है आपका कुछ इस तरह से है जो कि हम आपको यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और आज का जो पहला चैप्टर है जैसे कि वर्ण विचार, इसको भी डिस्कस करेंगे। यहाँ से संबंधित ग्यारह से बारह प्रश्न जो है जो कि उस तरह से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या देखे जाते हैं, तो आपको वहां पे ध्यान रखना होगा। तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और डेली आपको एक टॉपिक वीडियो जरूर मिलेगा हिंदी से रिलेटेड, जो कि आपकी परीक्षा का सिलेबस यहाँ पे समाप्त कर दिया जाएगा। वीडियो ज्यादा लंबा नहीं खींचने वाले हैं यहाँ पे, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं एक्सपेक्टेड है, क्योंकि जो भी छात्र यहाँ पे अगर तैयारी कर रहे हैं बिहार कांस्टेबल का, उनको भी यहाँ पे हिंदी ग्रामर पढ़ना है, यानी हिंदी हिंदी व्याकरण को पढ़ना है यहाँ पे। तो ये चीजें हम लोग आज देखेंगे यहाँ पे, और ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, सबसे पहले तो हम लोग डिस्कस करते हैं सिलेबस के बारे में, हिंदी में और हिंदी व्याकरण का सिलेबस क्या है, ठीक है। और उसके बारे में हम जो पहला चैप्टर है हमारा वर्ण विचार, उसको डिस्कस करेंगे। तो पहला ही हमारा टॉपिक है दोस्तों वर्ण विचार, और वर्ण कितने प्रकार के होते हैं, उसका स्तर क्या है, है ना, और ये कौन कौन से वर्ण होते हैं, इन सब के बारे में जानेंगे। फिर है शब्द विचार। जब वर्ण आपने पढ़ लिया है ना कि क ख ग ये अ ई है ना, ये क्या होता है, उसके बाद उनसे बने शब्दों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक। ये हमारा सिलेबस है। उसके बाद जब ये सारी चीजें पढ़ लेते हैं तो आपको पढ़ना होता है संज्ञा के बारे में, और यहाँ से शुरुआत होती है दोस्तों हिंदी ग्रामर की। संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, लिंग है, वचन है, कारक है, क्रिया है, और अविकारी शब्द है कुछ यहाँ पे जो कि अवयव कहलाते हैं। विराम चिन्हों के बारे में पढ़ना है, और पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द, ये इंपॉर्टेंट है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से आपको देखने को मिलते हैं परीक्षाओं में, जो कि बिहार सिपाही में भी यहाँ से क्वेश्चन रहते हैं। विराम चिन्ह से भी प्रश्न होते हैं। और वर्तनी पढ़ना है, यहाँ से शुरुआत होते हैं आपका मेन सिलेबस का, ठीक है। तो विपरीतार्थक शब्द वर्तनी है, उपसर्ग है, प्रत्यय है, संधि है, समास है। सबसे ज्यादा प्रश्न समास से भी आपको देखने को मिलते हैं जब क्वेश्चन का पेपर थोड़ा सा कठिन होता है। तो यहाँ पे वैसे हिंदी का पेपर ज्यादा कठिन नहीं रहता है, अगर आप ग्रामर पढ़ लेते हैं तो ग्रामर से समझिए कि अस्सी परसेंट का जो है कवर कर लेते हैं अपने हिंदी के जितने भी क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और फिर पढ़ना है दोस्तों एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि अनेक शब्दों का एक शब्द होता है, और मुहावरा। अब हिंदी के साहित्य में अगर देखा जाए तो साहित्य पढ़ना बहुत जरूरी है। वैसे तो आप लोग पढ़ते रहे होंगे अपने एकेडमिक जो भी आपने पढ़ा है, ठीक है, जहाँ पे गद्यांश और पद्यांश के बारे में आपको थोड़ा सा डिस्कशन होगा। ये लास्ट में हम लोग कवर करेंगे इसको और इसके टॉपिक को। तो बस इतना अगर देखा जाए तो आ, कुल मिला के कुल मिला के अगर देखें हम तो हिंदी में बारह या आ, कह ले हम तो 20 से 21 ये जो टॉपिक है है ना, ये 20 से 21 जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन इनमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक 10 से 12 ही होंगे, लेकिन फिर भी हम लोग सबको कवर करेंगे। चलिए, तो आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो वर्ण विचार को लेकर है। अब देखिए, क्वेश्चन एग्जाम में ये नहीं पूछेगा कि वर्ण विचार क्या होता है, उनसे जुड़े हुए तथ्य या सवाल ही पूछेगा, लेकिन आपको समझ में तो आना चाहिए कि वर्ण विचार होते क्या हैं। तो वर्ण जो होते हैं, यानी कोई भी एक लेटर है ना, अगर हम कहें तो इंग्लिश में, तो ये ध्यान रखिएगा, वर्ण जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है आपका स्वर्ण वर्ण और दूसरा होता है आपका व्यंजन वर्ण, ठीक है। और व्यंजन वर्ण को हम लोग आयोग वाह भी कहते हैं, ये नोट कर सकते हैं आप लोग, है ना। और स्वर क्या, स्वर्ण वर्ण क्या है, तो जिसका उच्चारण बिना किसी सहायता से स्वतंत्रता पूर्वक किया जा सके, जिसका उच्चारण लिख लीजिएगा, जिसका उच्चारण किसी भी सहायता के बिना, है ना, किसी भी सहायता के स्वतंत्रता पूर्वक किया जा सके। और ये जो है इसके प्रकार जो होते हैं ग्यारह होते हैं, ग्यारह तरह के स्वर्ण वर्ण होते हैं, ठीक, ये नोट कर लीजिएगा। दूसरा होता है हमारा दोस्तों व्यंजन। तो ये व्यंजन स्वर्ण क्या होता है, व्यंजन वर्ण क्या होता है, तो जिन ध्वनियों का उच्चारण के लिए स्वरों का इस्तेमाल किया जाए, जिन ध्वनियों के लिए जो भी आप उच्चारण करते हैं उनके आ, उनको बोलने के लिए या उनके ध्वनियों के लिए उच्चारण में स्वरों का इस्तेमाल किया जाता है। और ये होते हैं दोस्तों तैंतीस प्रकार के। तो ये ये क्वेश्चन पूछ देगा यहां से कि स्वर्ण वर्ण कितने प्रकार के होते हैं या व्यंजन वर्ण जो है कितने प्रकार के होते हैं, तो ये ध्यान रखना होगा। स्वर्ण वर्ण ग्यारह होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं, तो ये देखिए यहां से नीचे आइएगा जरा यहाँ पे आप लोग, ठीक है, नीचे आते हैं आप लोग यहाँ पे, तो देखिएगा स्वर्ण वर्ण जो होते हैं इनका उच्चारण बिना किसी सहायता से स्वतंत्रता पूर्वक किया जा सके। स्वर्ण वर्ण जो होते हैं दोस्तों इसके ग्यारह प्रकार होते हैं, कौन कौन है, तो अ, आ, हर्षई, दीर्घई, बहुत लोग इसको छोटी बड़ी भी कहते हैं, और हर्षउ दीर्घउ या बड़ी छोटी और बड़ी उ भी कहते हैं इसको। इसके अलावा दोस्तों री, री से शब्द बनता है ना ऋषि, है ना, तो ये ध्यान रखिए वही री है। ए, ए से और ये जो बड़ा ए है, ठीक है, ओ और औ, है ना, ये जो है ग्यारह तरह के हमारे क्या है तो स्वर्ण वर्ण। इनको बोलने के लिए किसी भी इस, इनकी ध्वनियां निकालने के लिए, मतलब जो बोल हम लोग बोलते हैं अपने शब्द वाली में, तो इनके उच्चारण के लिए किसी की भी सहायता नहीं होती है, ये स्वतंत्रता पूर्वक होते हैं, ठीक है, स्वतंत्रता पूर्वक इसका हम लोग इस्तेमाल भी करते हैं। तो ये ग्यारह तरह के होते हैं, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन पूछ लेगा भले ही कि वो कौन कौन से हैं, तो ये कोई एक दे देगा, ये बोलेगा कि जो दीर्घऊ है ये किस तरह का वर्ण है, तो आपको बताना ये स्वर्ण वर्ण है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, स्वर वर्ण या स्वर्ण वर्ण कह सकते हैं इसको, ठीक। अब देखिए व्यंजन संधि क्या होता है, सॉरी व्यंजन आई व्यंजन क्या होता है, व्यंजन वर्ण क्या होता है, या फिर आयोगवाह कहते हैं इसको, ठीक है। तो जिन ध्वनियों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए जिन जिन ध्वनियों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है, या फिर कहें तो स्वर की आवश्यकता होती है इनमें, और यह जो है तैंतीस प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो देखिए स्वर्ण जो होते हैं, अब ये तो समझ गए स्वर्ण और व्यंजन क्या है, ठीक है। और ये हिंदी वर्णमाला में अगर पूछेगा कि कुल कितने वर्णमाला है, वर्ण है, तो चौवालीस है, ग्यारह आपके स्वर है और तैंतीस आपका क्या है, तो व्यंजन वर्ण है। ठीक, ये दोनों चीजें याद रखिए, क्वेश्चन पूछेगा। छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किया जा सकते उसे हम लोग वर्ण कहते हैं। अगर पूछे ना क्वेश्चन की वर्ण क्या है, वर्ण किसे कहते हैं, तो ऐसी छोटी से छोटी ध्वनि जिसके कोई टुकड़े नहीं किया जा सके वर्ण कहलाता है। या फिर भाषा में बोलें तो भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है, जिससे कि इसकी ध्वनि भी हम लोग कहते हैं। ठीक, यह एक चौवालीस तरह के होते हैं, जिसमें कि ग्यारह आपके स्वर्ण वर्ण होते हैं और तैंतीस जो होता है आपका व्यंजन वर्ण होता है। तो यहां से ये बेसिक क्वेश्चन हो गए। अब देखिए स्वर्ण जो है या फिर स्वर वर्ण कह लीजिए इसको, ये तीन तरह के होते हैं। इससे संबंधित प्रश्न भी हम करवाएंगे आपको, है ना। यहाँ पे एक होता है आपका ह्रस्व स्वर, दूसरा होता है दीर्घ स्वर और तीसरा विलुप्त स्वर। इसका बहुत कम उच्चारण होता है, लेकिन ध्यान रखिएगा ह्रस्व और दीर्घ जो है स्वर जो है दो तरह के पढ़ने हैं आपको। जिसमें ह्रस्व स्वर में क्या पढ़ना है तो अ, हर्षई, हर्षऊ और री के बारे में पढ़ना है। ठीक है, ये होते हैं हमारे ह्रस्व स्वर। ठीक है, और जो दीर्घ स्वर होते हैं, जैसे बोलने में थोड़ा सा टाइम लगे, जैसे कि आ, हर्षई, दीर्घ उ, ए, ए, ओ और आओ। ठीक है, ये जो हमारे क्या हुए तो ये दीर्घ स्वर होते हैं हमारे, दीर्घ स्वर वर्ण होते हैं। ठीक, जो कि ग्यारह है। अब इसमें भी स्वर वर्ण को बांट दिया गया है ह्रस्व स्वर में और दीर्घ स्वर में। और एक होता है हमारा दोस्तों यहाँ पे विलुप्त, यानी कि जो समाप्त है, है ना, जिसमें कि जैसे कि अगर आप ओम का उच्चारण करते हैं तो ओम में जो है ना ये ड जो है, ड आधा ड लगा रहता है, लेकिन ये विलुप्त होते हैं, तो इसलिए ऐसे तरह के अगर आपको दिखे तो इसको विलुप्त स्वर कहिएगा। क्या कहिएगा? विलुप्त स्वर वर्ण कहिएगा। ठीक, ये याद रखिए। तो आप स्वर्ण के बारे में समझ गए, स्वर वर्ण के बारे में समझ गए। अब आते हैं दोस्तों यहाँ पे व्यंजन के बारे में पढ़ते हैं थोड़ा सा। अब देखिए जो व्यंजन वर्ण होते हैं वो होते हैं आपके तीन तरह के। ठीक है, एक होता है आपका स्पर्श व्यंजन। अब स्पर्श व्यंजन में क्या क्या होता है तो क से लेकर अंग तक, क ख ग घ अंग और च छ ज झ, यहाँ को विलुप्त में रखा जाता है, याद रखिएगा यहाँ पर स्वर है वो एक तरह का। ठीक है, और दूसरा तीसरा होता है दोस्तों ट ठ ड ढ अण तक, त थ द ध न तक और फिर प फ ब भ म तक। तो ये हमारे क्या हो गए, स्पर्श व्यंजन हो गए। ठीक, ये तो समझ गए स्पर्श व्यंजन क्या है। व्यंजन मैंने आपको बताया कि इसको बोलने के लिए, इसकी ध्वनि उत्पन्न करने के लिए स्वरों का यहाँ पे जरूरत होता है। जैसे क बोल रहे हैं तो क जो है आधा क और प्लस अ मिलकर है क बना है, तो ये ध्यान रखिएगा। इसका उच्चारण का जरूरत के लिए हम लोग स्वर का, स्वर वर्ण का जरूरत पड़ा यहाँ पे, तो क हो गया, च हो गया, छ हो गया, ज हो गया, इसी तरह ये सारे हमारे हैं यहाँ पे। ठीक है, ये स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? स्पर्श व्यंजन, स्पर्श है ना, स्पर्श व्यंजन। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। आगे है दूसरा हमारा अंतःस्थ व्यंजन। अंतःस्थ व्यंजन क्या होता है भाई? तो जो य, र, ल, व, ये चार शब्द हैं जो कि अंतःस्थ यानी कि अंदर से ध्वनि निकलती है। य बोल के देखिए या फिर र बोल के देखिए, ये लगेगा कि अंदर से इसकी ध्वनि निकल रही है, आपके मुंह से, तालुका से कहीं संबंधित नहीं, किसी भी स्वर वर्ण का यहाँ पे प्रयोग नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो य, र, ल और व, ये जो है आपका, ये चारों क्या है, तो अंतःस्थ व्यंजन है। और तीसरा होता है दोस्तों इसमें उष्म व्यंजन। उष्म व्यंजन में हमें तलाव्यशम और ध्वन्यश, दंत स और ह, इन चारों का हम लोग को अध्ययन करना, ये जानते हैं हम लोग, ये ये उष्म व्यंजन है। क्या है ये? उष्म व्यंजन। अब देखिए जो वर्ण तो हमने पढ़ लिया, लेकिन कुछ तथ्य यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इसमें एक संयुक्त व्यंजन भी होता है। जैसे कि आप लोग छ से क्षत्रिय, री है ना, त्र पढ़ते ना, छ त्र ज्ञ, तो त्र से त्रिमूर्ति हो गया, ज्ञ से ज्ञानी हो गया, छ से क्षत्रिय, ये छ दो बार लिख दिया गया है। तो याद रखिए ये तीन तरह के जो होते हैं ये संयुक्त व्यंजन होते हैं हमारे, ठीक। और आयोगवाह जो है, आयोगवाह एक हमने शुरू में ही शब्द आपको जोड़ा था व्यंजन के साथ, तो आयोगवाह जो है एक तरह का व्यंजन होता है, जैसे कि अनुनासिका से उसका उच्चारण करते हैं। जैसे कि आप लोग जैसे कि आप लोग जो है ना लिखें कि कोई भी एक शब्द ले लीजिए, कोई एक उदाहरण उसका, जैसे कि जिसपे चंद्रमा है ना, तो चंद्रमा पे चंद्र बिंदु ये जो है लिखा हुआ है, तो वहां पे अनुनासिका से उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं बोलने में। फिर दूसरा अनुस्वर, जैसे कि अनुस्वर में किसी का जैसे कोई नाम है वंश, तो वंश के ऊपर जो है ये क्या लगा है, अनुस्वर लगा है। ये जो आधा न है, ये बिंदु जो है ये क्या है, अनुस्वर है। विसर्ग के बारे पढ़ना, जैसे कि जैसे कि आप लोग संधि विच्छेद करते हैं तो यहाँ पे विसर्ग का इस्तेमाल करते हैं दो बिंदुओं का इस तरह से, है ना, इसको हम लोग विसर्ग व्यंजन कहते हैं। और एक होता है दोस्तों आदि। आदि में आपको कंप्लीट, जैसे कि अ के साथ जो उच्चारण है आपका अनुनासिका का, या अ के साथ उच्चारण है आपका अनुस्वर का, या अ के साथ विसर्ग का उच्चारण है, उसको हम लोग आदि व्यंजन कहते हैं। तो ये हमारे होंगे व्यंजन, समझिए। अब हमने आपको स्वर और व्यंजन दोनों ही पढ़ा दिया, फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। अब इनसे जुड़े हुए कुछ प्रश्नों को भी हम लोग देखते हैं यहाँ पे, और इसका आंसर करने का आप प्रयास करिएगा। देखिए, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, अब बताइए, आपको यहाँ पे आंसर करना होगा। तो भाषा की सबसे छोटी इकाई, जिस या कोई ध्वनि निकालने की सबसे छोटी इकाई जिसका टुकड़ा नहीं किया जा सके, उसको हम लोग वर्ण कहते हैं। कौन सा स्वर जो है ह्रस्व नहीं है? तो ह्रस्व स्वर में हमने आपको कौन कौन सा बताया, अ बताया, हर्षई, हर्षऊ और री बताया। तो हर्षई तो है यहाँ पे, अ भी है यहाँ पे, और यहाँ पे देखिएगा जी आ, ये ए नहीं है तो सी उत्तर कर लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। और री बताया तो यहाँ पे ये री में अंगा भी दिया हुआ है, तो ये भी आपका जो है एक स्वर का उदाहरण है ये, ठीक है। ये क्या कौन सा स्वर था, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ये जितने भी आपके स्पर्श व्यंजन है वो उसका उदाहरण है ये, है ना। तो ये ड तो यहाँ पे हो गए नहीं, तो स्वर हर्ष स्वर पूछा है, यहाँ पे नहीं है, तो नहीं में बोल दीजिएगा ए नहीं है। सवाल नंबर तीन पे चलते हैं, कौन सा स्वर दीर्घ है। दीर्घ में मैंने आपको कौन कौन से शब्द बोले थे, तो जैसे कि आ हो गया, हर सही दीर्घ ही हो गया, दीर्घ हो गया, ए हो गया, ए हो गया, ओ हो गया, औ हो गया। तो इसमें जो है अगर आपको दिख रहा है, जी हाँ ई दिख रहा है, तो हर सही है ये, तो ये नहीं होगा यहाँ पर, है ना, यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, और आपका जो है यह भी नहीं होगा। ये हर्ष स्वर का उदाहरण है। अच्छा, ये पूछा गया है कि दीर्घ स्वर कौन सा है, तो आ जो है इसमें क्या है आपका दीर्घ स्वर है, तो ए उत्तर हो जाएगा यहाँ पे। सवाल है चौथा यहाँ पे कि कौन सा स्वर संयुक्त स्वर है, तो संयुक्त स्वर मैंने आपको बताया छ, त्र, ज्ञ यही था। तो इनमें से जो बोला गया कि कौन सा स्वर संयुक्त स्वर है, तो यहाँ पे आप चार का उत्तर कर लीजिएगा जी। अब ये बोला गया संयुक्त स्वर, तो संयुक्त स्वर स्वर पूछा गया है ना, मैंने आपको क्या संयुक्त व्यंजन बताया था, ठीक है, संयुक्त व्यंजन बताया था, उसी तरह संयुक्त स्वर भी होता है, ठीक है। तो संयुक्त स्वर इनमें से कौन सा है, तो याद रखिएगा हर्षउ, ये जो है आपका क्या है, एक संयुक्त स्वर है। क्यों भाई, तो इसमें उ भी है और उ भी है, तो उ और उ मिलकर ये हर्षउ बना है, ठीक है। तो ये इसलिए दो संयुक्त स्वरों के मिलने से बना है, तो ये इसको हम लोग कहेंगे दोस्तों, याद रखेंगे। C is the correct answer. पांचवा है हमारा यहाँ पे व्यंजन स्पर्श नहीं है, नहीं बोला गया है। पांचवा के आंसर कीजिएगा, यह जो है यहाँ पे क्या है हमारा, यह क्या है, तो अंतस्थ है, अंतस्थ व्यंजन स्पर्श नहीं है ये, ठीक है, ये हमारा अंतस्थ व्यंजन है, तो ये याद रखेंगे। और कौन सा व्यंजन अंतस्थ है, तो इनमें से अंतस्थ मैंने बताया य र ल व होता है, तो वह यहाँ पे आंसर डी कर लीजिएगा, इज द करेक्ट आंसर. और सातवां का उत्तर कीजिएगा, कौन सा व्यंजन उष्म नहीं है, तो उष्म में हमने कौन सा बताया था व्यंजनों में, तो तलाव्य से, मूर्धन्य से, दंती से और ह बताया था, तो जिसमें कि यहाँ पे तलाव्य स है, ठीक है, ये दोनों एक ही दे दिया गया है, और ये भी है आपका ग नहीं है, तो यहाँ पे ग उत्तर कर लीजिएगा जो कि नहीं है, क्वेश्चन में बोला गया है, तो बी उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे है कि किस शब्द में चंद बिंदु है ना, चंद बिंदु का प्रयोग होता है, गंगा, चांद, चंचल, प्राया।
तो आठ का उत्तर कर लीजिएगा दोस्तों चांद में, ठीक है, चांद में हम लोग चंद्र बिंदु का उपयोग करते हैं। और ये कैसा आपका है, तो ये अनुनासिक अयोगवाह है, ठीक है, याद रखेंगे इसको क्या कहते हैं, चंद्रबिंदु को अनुनासिक, यानी चांद, न और आपके नाक से उच्चारण हो रहा है तो अनुनासिक कहेंगे इसको, ठीक है, तो याद रखिएगा बी यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। सवाल नंबर नौ है कि निम्नलिखित में से अनुस्वर कौन सा है। अनुस्वर, अनुस्वर यानी कि अनुस्वर हमने आपको बताया जिसपे कि सिर्फ बिंदु लगा हो, जैसे कि वंश, अंश, है ना, कंस, तो ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे आंसर कर लीजिएगा C is the correct answer. सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों दस पे, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त व्यंजन नहीं है, नहीं बोला गया है। संयुक्त व्यंजन हमने क्या बताया था, छ, त्र, ज्ञ बताया था ना, तो छ है, त्र है और ज्ञ है, य नहीं है, तो ये जो है आपका नहीं होगा, B is the correct answer. और आज का एक आखिरी सवाल है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन आपका दीर्घ स्वर है। तो दीर्घ स्वर यानी कि जिसमें कि हमने अब क्या क्या बताया था दीर्घ स्वरों में, बिल्कुल, तो यहाँ पे ए, ए, ओ और औ है ना, दीर्घ स्वरों में है, ठीक, तो याद रखेंगे स्वर हमारे भी हैं अ, आ, ई, हर्षई, उ, हर्षऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, और इसमें से जितने भी उच्चारण बड़े उसका है तो वो हमारा क्या है, तो दीर्घ स्वरों का एक संयुक्त यहाँ पे है कॉम्बिनेशन, तो ये सी यहाँ पे उत्तर कर लेंगे। तो ये हमारे हो गए आज वर्ण यहाँ पे। दोस्तों ऐसे ही हम आपको सारे टॉपिक कवर करवा देंगे और इन सभी टॉपिक से संबंधित जितने भी प्रश्न आते हैं एग्जाम में या संबंधित होते हैं वो भी आपको कवर कराया जाएगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। जय हिंद।